जय हिंद दोस्तों, आप लोगों को मालूम है दोस्तों कि gds का जो फोर्थ लिस्ट आया, ठीक है, gds का भी फोर्थ लिस्ट जारी हो गया, लेकिन फिर भी अभी भी वो मेरिट जो है, ठीक है, अभी भी मेरिट 99 और 98 परसेंट कुछ कुछ बिहार यूपी का तो बातें छोड़ दीजिए, उसमें तो 100 परसेंट वाला भी अभी दिख रहे हैं, ठीक है। ये सभी लोग फेक न्यूज वाले, जितने फेक डॉक्यूमेंट्स वाले हैं, ठीक है, सब फेक डॉक्यूमेंट्स वाले इसमें भरे पड़े हैं अभी भी, हाँ ना, क्योंकि ये सब जानते हैं दोस्तों इसमें हुआ क्या है, ये लोग सब दलाल के माध्यम से ये लोग ऑनलाइन किए हैं, ठीक है। तो gds ने भी अब समझ गया है कि जितने भी डॉक्यूमेंट्स होगा, ठीक है, ये जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स वाले को ले रहा है, ठीक है, और जो फेक डॉक्यूमेंट्स वाले उनकी सबकी वाट लगा रही है, सभी फेक वाले हो रहे हैं बाहर, एकदम ये निश्चित है। क्योंकि देखिए पेपर कटिंग के माध्यम से हम आपको बता देते हैं, ठीक है, इसमें देखिए अभी डाक विभाग फेक डॉक्यूमेंट लगाने पर छः आवेदकों के खिलाफ केस दर्ज की गई है। मतलब फेक डॉक्यूमेंट्स डॉक्यूमेंट्स यानी कि जो gds की तरफ से और बहुत अच्छे से बारीकी से डॉक्यूमेंट जांच शुरू हो चुका है, है ना। तो जो नॉन सेलेक्टेड स्टूडेंट है, जो लोग अभी फोर्थ लिस्ट में भी सिलेक्ट नहीं हुए हैं और जिनका मतलब 90 से वो एबव है ना, 90 से एबव है, 80 से एबव है, तो वो लोग अपना उम्मीद रख सकते हैं, क्योंकि बिहार में सबसे ज़्यादा धांधली और यूपी बिहार में बहुत ज़्यादा धांधली हुई है, बहुत ज़्यादा। इसको gds अब समझ गया और अच्छे से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कर रहा है। साथ ही हम आपको इसमें ये भी बताएंगे अभी और कितने लिस्ट आने वाली है। देखिए दोस्तों, इसमें लिस्ट जारी होगा, क्योंकि फेक वाले डॉक्यूमेंट्स लोग को बाहर निकालना है तो लिस्ट जारी होगा, क्या कि दोबारा इसका फिर ऑनलाइन नहीं कराने वाला है, इसमें ये लिस्ट ही जारी होगा। तो चलिए हम आपको आगे बताए थे कि इसमें क्या क्या कैसे ये जांच हो रहा है, है ना, और कितने कैसे कैसे लोग केस हुआ है। तो चलिए इसके हम बताए थे आगे। तो इसमें देखिए जो gds की तरफ से है ना, gds से अच्छे तरह अच्छे ढंग से चल रहा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा मतलब फर्जीवाड़ा जो हुआ है, है ना, बहुत धांधली के तरफ से जो डॉक्यूमेंट्स वाले जो बना बना कर नए डॉक्यूमेंट्स बना बना कर जो ऑनलाइन किए हैं उन लोगों के खिलाफ देखिए डाक डाक विभाग में नौकरी के लिए फर्जीवाड़ा फेसबुक फेक डॉक्यूमेंट लगाने पर छः लोगों के खिलाफ दर्ज की गई है, ठीक है। और इसमें आपको ये भी बताते हैं कि देखिए इसमें आप ये वाला पढ़िए, डाक विभाग में नौकरी हासिल करने के लिए कुछ युवाओं ने आवेदन के साथ जो अंक पत्र लगाए थे वो विभागीय सत्यापन में फर्जी पाए गए। डाक विभाग अब ऐसे आवेदकों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराने की तैयारी में, मतलब कि सीधा सीधा डाक विभाग भी अब अच्छे से जांच करना शुरू कर दिया है दोस्तों। तो ये बहुत अच्छी बात है जो नॉन सेलेक्टेड स्टूडेंट है उनके लोग की है, क्योंकि अब जांच अच्छी तरह से होगी तो डॉक्यूमेंट्स जो फेक वाले हैं वो लोग बाहर निकलेंगे। उसके बाद देखिए अब इन डॉक्यूमेंट ये जो मेरिट बन रहा है ना, ये अभी और मेरिट आएगा, ये दो या तीन और मेरिट आने वाला है, है ना, हम आपको बताते हैं। और आगे भी देखिए डाक विभाग ने क्या बोला है। देखिए दोस्तों, इसमें आवेदकों को आवेदकों को शैक्षिक दस्तावेजों को वेरिफिकेशन को लेकर चार डाक निरीक्षक की टीम लगाई गई है, ठीक है। अब ये जो टीम टीम भी जारी कर दिया गया है, निरीक्षक की टीम भी लगाई गई है। डाक अधीक्षक ने एक सप्ताह में सभी दस्तावेजों की जांच कर रिपोर्ट तलब की।
डाक अधीक्षक दिनेश शाह ने बताया कि जिन भी कैंडिडेट की डिग्री को फर्जी पाया गया, उस विभाग उन पर एफआईआर दर्ज कराएगा। बाकी बचे हुए कैंडिडेट को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की गंभीरता से कार्रवाई की जा रही है। मतलब कि जितने भी अब होगा, अब अच्छे तरह से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जा रहा है, फेक वाले को बाहर होना चाहिए और ज़रूर होना चाहिए। 99 परसेंट हंड्रेड परसेंट वाले ए पी जे अब्दुल कलाम बन गए इतने सारे नंबर लाकर। यार ये हद हो गया, मतलब जो लड़के पढ़ लिख कर आए उन लोग का तो मतलब ये लोग वाट लगा दिया यार। तो ये ज़रूर होना चाहिए और इस सबको जेल होना चाहिए, जितने फर्जी वाले हैं ना सबको जेल भेजना चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो ये जानकारी मुझे मिली, ठीक है, ये मुझे जानकारी मिली है इसलिए सोचा हम आप लोगों को बता दें। तो ये जानकारी कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए दोस्तों। और आप लोगों का किस राज्य से कितना है परसेंटेज वो भी बताइए। और जिनको सिलेक्शन नहीं हुआ है ना वो लोग थोड़ा उम्मीद रखें, उनका ज़रूर होगा, क्योंकि ये फेक वाले जो बाहर होने वाले हैं, है ना। और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले कर लीजिए दोस्तों। जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं अगले।